किड्स कैम्प में चल रहे हैं up to fifty percent discount on kids wear, ladies wear और मैन वेयर पर। किड्स कैम्प में top brand Mufti, Spykar, River Blue. Kids Camp Mumbra का पहला क्लॉथिंग मॉल है जहां मिले न्यू बॉर्न बेबी से लेकर सभी के ज़रूरत की चीज़ें। हंड्रेड परसेंट क्लाइंट सेटिस्फैक्शन। तो आज ही आए किड्स कैम्प।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुम्ब्रा के पारसिक टर्नल जो फास्ट रेलवे लाइन है, उस टर्नल के ऊपर जो घर बने हुए थे दो हज़ार सत्रह में इन्हें खाली करवा कर तोड़ दिया गया था, मगर मंत्री जितेंद्र आव्हाड के प्रयासों से इन सभी छियालीस लोगों को फड़केपाड़ा में इन्हें खुद का घर दे दिया गया है। दरअसल दो हज़ार सत्रह में पारसिक टर्नल जो है वहाँ रेलवे लाइन पर एक पत्थर गिर गया था, जिसके बाद वन विभाग, मनपा और रेलवे के अधिकारी इस जगह को खाली करवा दिए थे और इनके घरों को तोड़ दिया गया था, क्योंकि नीचे सुरंग से ट्रेनें जाती हैं और सुरंग के ऊपर घर बने हुए थे जो काफ़ी खतरनाक था। अब सवाल उठ रहा था कि आखिर जिन छियालीस लोगों के घरों को तोड़ा गया है, जिन्हें घरों से निकाला गया है, उन्हें घर देगा कौन? वन विभाग, टी एम सी, रेलवे में सभी एक दूसरे में दांव पेच में उलझने लगे। इसी बीच बात यह भी सामने आई कि इन छियालीस लोगों को किराए पर घर दे दिया जाए, मगर यहाँ की समाज सेविका संगीता पालेकर दावने ने इन्हें इनका हक दिलाने का बीड़ा उठा लिया और मंत्री जितेंद्र आव्हाड से मुलाकात की और हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। कोर्ट ने भी इन छियालीस लोगों के दस्तावेज देखकर फैसला इन्हीं के पक्ष में किया, क्योंकि ये सभी छियालीस लोग काफ़ी समय से यहाँ पर रह रहे थे। बहरहाल दो हज़ार सत्रह से कानूनी लड़ाई लड़ने के बाद आखिरकार इन्हें इंसाफ मिल गया और सभी लोगों से मंत्री जितेंद्र आव्हाड ने मुलाकात की और वहीं संगीता पालेकर ने बताया कि इन्हें घर दिलाने में मंत्री जितेंद्र आव्हाड का सबसे बड़ा योगदान रहा है और इसी वजह से छियालीस लोगों को फड़केपाड़ा में इनका घर दे दिया गया है। इस मौके पर मंत्री जितेंद्र आव्हाड और संगीता पालेकर ने क्या कुछ कहा है, सुनिए।
ये रेलवे के ऊपर से कचरा गिरता है, पानी लीक होता है, ऐसा कंप्लेन जब रेलवे को गई तो रेलवे ने उदयनगर उदय नगर का जो पट्टा था वो साफ करने को बोला। अच्छा, ये नहीं ना तो महानगर पालिका के लैंड पे थे ना कलेक्टर के लैंड पे थे, ये रेलवे लैंड है, रेलवे के स्ट्रेट ऊपर। ये तीस चालीस साल से थे, इलीगल थे।
जब तोड़ने को आए तो कमिश्नर को मैंने पूछा कि भाई ये विस्थापितों को कहीं तो भी घर देना चाहिए। बोले हम काहे को देंगे, ये हमारा है ही नहीं। तब बड़ी मुश्किलें सामने आई। ये संगीता उसमें बहुत भागम दौड़ी कर रही थी। फिर एक सुहास ओक नाम का थाना का वकील है, उससे मैंने बात की, वो हाईकोर्ट में गया और हाईकोर्ट ने लैंडमार्क जजमेंट दिया कि इनको तुम बिना घर के घर के बाहर नहीं निकाल सकते। और तब छियालीस लोगों को यहीं पे कहीं ये करके घर देने का फैसला हो गया।
थाना थाना वर्तक नगर।
फिर इनको वर्तक नगर शिफ्ट कर किया गया। गोसावी नाम के जो अधिकारी थे उन्होंने अंदरूनी बहुत मदद की। कट कट करेंगे। देखो, जो कोई बेघर होता है उसका घर बचाने के लिए मेरा पैसा भी लग जाए तो उसमें क्या बड़ी बात है। लेकिन जब आज इनको छत मिलेगा, छत के नीचे जब इनका संसार सुखी रहेगा, उनकी दुआएं बहुत काम में आती।
पहले तो मैं सब आप लोगों का शुक्रिया करना चाहती हूँ कि आप लोग यहाँ आए और इस न्यूज़ को आपने कवर किया है। इसको न्यूज़ नहीं बोलेंगे, खुशी का माहौल था जिसको आप लोगों ने कवर किया, उसके लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। हमने दो हज़ार सत्रह में यहाँ पर बारिश में एक पत्थर धंस गया था ऊपर से, लेकिन किसी ने ये फैला दिया कि यहाँ पे पूरा पहाड़ धंस गया है, तो कमिश्नर साहब इमीडिएटली आ गए और उन्होंने आदेश दे दिया कि ये घर तुरंत उठाया जाए और ये कोई बाधित नहीं है। उनके हिसाब से ये था कि ये तो रेलवे पे बसे हुए हैं, इसमें टी एम सी का भी हक था, रेलवे का भी हक था, फॉरेस्ट बोलती है वो हमारी जगह है, इसमें कोई लैंडमार्क नहीं था। फिर हमने काफी लड़ाई लड़े फॉरेस्ट से, फॉरेस्ट ने मुझे अरेस्ट करने के लिए बहुत कोशिश की। फिर हमारे मंत्री महोदय जितेंद्र आव्हाड साहब ने मुझे उस इससे बहुत उसमें बचाया और उसके बाद मुझे कहा कि संगीता अब ये लड़ाई आसान नहीं है, तुझे हाईकोर्ट ही जाना पड़ेगा। फिर मैं इन सब लोगों को लेकर हम लोग ट्रेन से हाईकोर्ट पहुंच गए और मेरे ख्याल से तब हमें वहां पर रफीक भाई मिले थे और उस वक्त उनको उन्होंने पूछा था कि क्या मामला क्या है, इतने लोग मुम्ब्रा से क्यों आए। तो हमने वहां पर वो लड़ाई लड़े। एक सुहास ओक करके हमारे वकील थे जो आव्हाड साहब ने हमको बताया कि उनसे आप लड़ेंगे तो काफी अच्छा रहेगा। फिर उसके बाद में वहां से स्टे मिला। स्टे मिलने के बाद साहब ने हमको पैसा भी दिया, इस बात के लड़ने के लिए साहब ने पैसा भी दिया। और दो हज़ार सत्रह में जब स्टे मिला तो हमको ये न्यूज मिली कि अभी हम लोग को रूम मिल रहे हैं, लेकिन वो रेंट पे है। तो इन लोगों को आव्हाड साहब ने, फिर हमारे सारे नगर सेवक लोग, सैयद अली भाई साहब, रूता मैडम, हमने समझाया कि कुछ दिनों का मामला है। हमको तीन से चार महीना बोला गया था, लेकिन टी एम सी से उसमें बहुत डिले हो गया और आज वो दिन आया कि जैसे बाधितों को जो घर मिले उसमें इन लोगों को शामिल करके इन सब लोगों को उनके पक्के मकान मिल गए और अल्लाह का बहुत बहुत शुक्रिया इस बात के लिए।
कितने लोगों को मिले मकान?
छियालीस लोग, जिनके जितने छियालीस इनको पडले गांव में जो अपने डोंबिवली रास्ते पे है पडले, वहाँ बी एस यू के
कहाँ पे मिले, कहाँ पे मिले?
कल्याण डोंबिवली रोड पे।
कल्याण डोंबिवली रोड पे, और बाधित हुए थे छियालीस घर, और वो टोटल छियालीस लोगों को मिल गया है। मतलब ऐसा नहीं कि आधे लोगों को मिला है, हंड्रेड परसेंट लोगों को, सब लोगों को मिल गया है।
पहले ये घर कहाँ थे जो खाली किए गए, उस इलाके का नाम?
उदय नगर, उदय नगर में पारसिक टनल है, उस टनल के ऊपर ये घर थे, लेकिन ये काफी पुराने थे, चालीस साल के इनके पास पक्के, बाकायदा उनके पास फास्ट ट्रैक फास्ट ट्रैक के ऊपर, तो इनके पास तो पक्के पावती थे टैक्स के।
फास्ट ट्रैक का बोर्ड था ना,
जैसे हमारे पास तो आज भी इलीगल लिख के आता है, इनके पास व्हाइट पावती थी, उसके बावजूद उनको या कोर्ट में वही एक चीज थी जो कंसिडर हो गई कि इनके पास हंड्रेड परसेंट ओके पावती है तो डेफिनेटली उनको मिलना चाहिए।
कोर्ट ने कोर्ट ने उसी को कंसीडर किया।